नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका फिर से नई वीडियो में। आज इस वीडियो में जानेंगे कि खरपतवार नाशक का प्रयोग आपको कब करना चाहिए, कौन कौन से खरपतवार हमारे गेहूं के खेत में होने लगते हैं और उनको डालने का सही समय क्या है, सही मात्रा क्या है। आज हम इसी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं और वीडियो बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव आज आपके लिए होने वाली है। और इस तरह के जो आप देख रहे हैं खरपतवार हैं, ये गेहूं के खेत में यहीं पर ये हुए हुए हैं। तो इस तरह के जो खरपतवार हैं, जैसे कि ये गेहूं का मामा है, कृष्ण नील है, मोथा है, बथुआ है, चटरी मटरी है, हिरनखुरी है, जंगली जई आपको दिखाई देगी, इस टाइप की जंगली जई, जंगली जई आपको दिखाई देगी, जंगली पालक दिखाई देगा, जंगली गाजर आपको दिखाई देगी। तो इस तरह के जो खरपतवार हैं ये हमारे गेहूं के खेत में काफी ज्यादा होने लगते हैं। तो आप ये जो गेहूं यहाँ पर देख रहे हैं, इनमें पहली सिंचाई कर दी है, अब इस टाइम पे खरपतवार इसमें बहुत ज्यादा निकलना शुरू हो गया है। तो इस तरह से इनका गेहूं पर जो खरपतवार नियंत्रण करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। और गेहूं में जैसे हम पहला पानी दे देते हैं, पानी निकलने के बाद इसमें खरपतवार निकलने शुरू हो जाते हैं। और यदि इन खरपतवारों की बढ़वार ज्यादा हो जाए तो हमें ज्यादा दवाई का इस्तेमाल करना पड़ेगा और ज्यादा ही हमारा खर्चा होगा और हमारी पैदावार भी बहुत कम हो जाएगी। इसमें जरूरी है जितनी जल्दी इनका छिड़काव कर दिया जाए वो ज्यादा बढ़िया रहता है। इससे हमारा जो है खर्चा भी कम आएगा और ये जल्दी ही कंट्रोल में आ जाएंगी। लेकिन जब भी आप छिड़काव करें आपको कुछ चीजों को ध्यान रखने की जरूरत है। लेकिन उस टाइम पे आपके खेत में इस टाइप जैसे आप नमी देख रहे हैं, खेत में नमी भी होनी चाहिए और धूप का समय होना चाहिए। लगभग आपको 10 बजे के आसपास, मतलब 10 बजे के बाद ही आपको करना चाहिए जब धूप निकल आए। तो उस टाइम पे करने से आपकी दवाई भी कम लगेगी और उसका असर भी बहुत अच्छा आएगा। तो किसान भाइयों, खरपतवार नाशक का प्रयोग करें, आप सही दवा का इस्तेमाल करें, सही समय पर करें, तो ये जो सारे खरपतवार आपको दिखाई दे रहे हैं ये बहुत जल्दी हट जाते हैं। और हम बात करें कि गेहूं में मुख्य रूप से दो तरह के खरपतवार ज्यादा दिखाई देते हैं। तो जैसे कि देखेंगे ये जो है ये चौड़ी पत्ती में आते हैं, जैसे ये भांग है, ये बथुआ है और ये देखिएगा जंगली मेथ मेथा है। तो इस तरह की ये चौड़ी पत्ती वाले आते हैं और पत्ती पत्ती वाले आपको दिखाई देंगे, जैसे कि ये जंगली जई है आपको और जंगली गाजर है। तो ये जो पतली पत्ती वाले आते हैं जिसको संकरी पत्ती भी हम कहते हैं, इन दोनों के लिए जो दवाई जो होती है, जो खरपतवार नाशक जो होता है, दोनों तरह की दवाई के लिए अलग अलग होता है। और कुछ दवाई ऐसी होती है कि जो दोनों तरह के खरपतवार पर भी नष्ट कर देती हैं। तो इसलिए हम कौन सा भी देखें कि कौन सा तरह का खरपतवार हमारे गेहूं की फसल में है, आप उसी तरह से प्रयोग कर सकते हैं। तो अब हम बात करें सबसे पहले कि जो ये चौड़ी पत्ती वाले जो खरपतवार हैं, जैसे कि आपका बथुआ है, जंगली पालक है, मोथा है या फिर कटीली पालक है, यदि इस टाइप का आपके जो चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार ज्यादा हैं तो इसके लिए आपको अलग्रीफ टू फोर डी को आठ ग्राम को 200 लीटर पानी में घोलकर प्रति लीटर के हिसाब से अपने खेत में इसका छिड़काव करना चाहिए। इससे बहुत जल्दी नष्ट हो जाते हैं। और इनका प्रयोग करने का जो सही समय है वो लगभग 30 से 35 दिन बाद, मतलब बुआई के 30 से 35 दिन बाद आपको इनका छिड़काव कर देना चाहिए। और जो ये संकरी पत्ती वाले जो खरपतवार होते हैं, इसमें आपको ये जंगली गाजर है और जंगली जई है और आपको इसमें मोथा मिल जाएगा। तो इस तरह के जो ये पतली पतली वाले, संकरी पत्ती वाले जो खरपतवार होती है, इसके लिए आप टॉपिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो टॉपिक खरपतवार होता है इसको आपको 160 ग्राम लेना है और 120 से 150 लीटर पानी में घोलकर प्रति एकड़ के हिसाब से अपनी गेहूं की फसल में उसका छिड़काव कर देना है। इस तरह से यदि आप इनका छिड़काव करेंगे तो जिस तरह के ये खरपतवार आपके खेत में हैं वो बहुत जल्दी खत्म हो जाएंगे। उसमें आप ध्यान रखें कि जब आप खरपतवारों का जो नष्ट करने के लिए ये स्प्रे कर रहे हैं, उस टाइम आपके खेत में पर्याप्त नमी होनी बहुत ज्यादा जरूरी है। आप खेत में देख रहे हैं पूरी पर्याप्त नमी आपकी है, इस टाइम पर इसका हम प्रयोग करेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाई देगा। और दूसरा, आपको इस टाइम पर धूप होनी भी बहुत ज्यादा जरूरी है। आजकल वैसे मौसम बहुत ज्यादा खराब चल रहा है, लेकिन जब जब धूप निकलनी शुरू हो जाए, लगभग 10-12 बजे के आसपास धूप निकलनी शुरू हो जाती है, तो उसी टाइम पर आपको इसको खरपतवार नाशक को प्रयोग करना चाहिए। तो इस तरह से यदि आप इनको प्रयोग करेंगे तो इससे क्या है कि आपकी जो खरपतवार की वजह से लगभग 60 से 70% का नुकसान हमें खरपतवार की वजह से अपनी फसल में हो जाता है। तो यदि आप इनका इस्तेमाल करेंगे, खरपतवार नहीं रहेंगे, तो वो आपका बिल्कुल नुकसान आपको नहीं होगा, जनरली आपको फायदा ही होगा। और हम उचित समय की बात करें तो खरपतवार नाशक के लिए जो स्प्रे करते हैं, इसमें उचित समय आप लगभग 40 से 45 दिन तक अपने खेत में स्प्रे कर सकते हैं। लेकिन जो बेस्ट समय है, बेस्ट समय जो होता है, सबसे अच्छा समय होता है, वो बुआई के 30 से 35 दिन का होता है, क्योंकि उस टाइम पर जो खरपतवार देखे कितने बड़े बड़े खरपतवार ये हो चुके हैं, लेकिन उस टाइम पर क्या है कि खरपतवार बहुत छोटा होता है, आपको कम दवा की जरूरत पड़ेगी और कम खर्चे में ही आपका ये खरपतवारों को नष्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से इस Video में आपको जानकारी दे रहा था। यदि आपके खेत में तरह तरह के खरपतवार गेहूं की फसल में हो गए हैं तो उनको आप किस तरह से नष्ट कर सकते हैं, संकरी पत्ती वाले कौन से खरपतवार होते हैं, चौड़ी पत्ती वाले कौन से होते हैं, कौन सी दवा का आपको इस्तेमाल करना है। तो फिलहाल इसी Video में सिर्फ इतना ही, और जल्दी ही नई इंफॉर्मेटिव Video के साथ में फिर दोबारा मुलाकात करेंगे। यदि Video में बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी है और आप मेरे YouTube channel पर आज पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जिससे आने वाली हर Video सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और ऐसी अच्छी जानकारी के लिए Video को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।